आज की मेरी recipe है एक अनयूजुअल सी बट jodhpur में शादियों में बनने वाली एक बहुत ही शानदार और स्वादिष्ट सब्जी, ककड़ी और अंगूर की सब्जी। वैसे तो इस सब्जी में थोड़ा सा घी ज़्यादा लगता है, बट मैंने यहाँ पर यूज़ किया है दो चम्मच, दो बड़े चम्मच घी। दो बड़े चम्मच घी लें और घी गर्म होने पर उसमें हींग और जीरा डालें। ककड़ी को आप अच्छे से धोकर काट कर रख लें और अंगूर भी साफ़ करके दो टुकड़ों में काट लें। अब कटी हुई ककड़ी इसमें डालें और उसे हिलाकर ढककर थोड़ी देर पकाएं। ककड़ी इसमें दो हिस्सा ककड़ी होता है और एक हिस्सा अंगूर होता है वॉल्यूम में, तो आप चाहें जैसा कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपका स्वाद हो। ककड़ी को पक गई है तो अब आप इसमें मसाले डालें और कद्दूकस की भी थोड़ी सी अदरक, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालें, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से हिलाएं। अब इसमें एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ डाल दें, उसे भी हिलाएं। थोड़ी देर टमाटर को पकने दें, एक दो मिनट के लिए ढककर। अब ये थोड़ा सा अपना घी छोड़ने लगा है तो आप इसमें दो चम्मच दही डाल दें, थोड़ा सा टाइट दही। अब दही को भी हिलाकर थोड़ी देर फिर से पका लें, करीब दो मिनट तक। दही के पक जाने पर आप इसमें थोड़ा सा चौथाई चम्मच करीब गरम मसाला डालें और साथ ही साथ कटे हुए अंगूर मिला दें। हिलाएं इन्हें, थोड़ी देर अंगूर को भी पकाएं, करीब एक से दो मिनट। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएं, साथ ही साथ बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती और आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं। तैयार है ककड़ी अंगूर की स्वादिष्ट और अनोखी सब्जी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, इसे एक बार ज़रूर से बनाएं। आप चाहें तो इसमें घी की मात्रा बढ़ा सकते हैं।